हेलो नमस्ति कैसे हैं आप सबी आई होब कि आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे दोस्तों सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो गया है और आज मैंने अपने वीडियो के स्टार्टिंग सुबह सुबह से कर ली है और आज जो है मैं बना रही हूँ दोपैर का लंच तो चाबल डाल और सबजी बस मैं सिंपल सा खाना बना रही हूँ सुबह साड़ी चीजे नास्ते में मैंने कर दी थी बेटी को तियार कर दिया था बड़ी बाली वो इसकूल चली गई है और हस्वेंट भी अपने काम पे चले गए हैं तो इधर बस सबजी बन रही है और एक तरब चाबल भी चड़ा रखा है दाल मैंने बना लिया है बस उसको फ्राई करना है और आज थोड़ा काम करने में मेरा बिलकुल भी मन नहीं लग रहा है वैसे तो जारू पुचा सब कुछ हो गया है लेकिन आज जो है मन इसले नहीं लग रहा है क्योंकि मेरी बेटी बिमार हो गई है चोटी वाली सर्दी खासी बही सब जो वाइरल अभी चल रहे हैं सीजन में सब को हो रहे हैं वही मेरी बेटियां भी इ sequel हो गई है बड़ी वाली तो मेडिस लेके गई है और चोटी वाली जो है गुम्सुम बढ़ बैठी वई यह देखे लेटी वह है इसको मैने दबा वगई रहा है हैं कुछ खाप ही नहीं रही है इसे खुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है तो में थोड़ा है तो मैं सोच हुण जितने साड़े मैं जल्डी कर लूँ उत्य अच्छा है और मेरें में हाय और यह सब कुछ अर गो 레o क 토 Christmas बहुत को हीन के लिए तो यह सबी मैं कल में कल मसीन में डाल दूंगी सुबह सुबह तो धूल जाएंगे आज नहीं दोने वाली हूं मैं और सर्दियां काफी ज्यादा स्टार्ट होगी है यहां पर हमारे यहां पर आपके यहां पर कैसा हाल है आप मुझे जरूरू बताएगा थोड़े ब यहां अरेंच करके बस मेरे ही कुछ बचे हुए थे और मैं घर से ही कुछ काम करती हूँ कप्रों का बिजनेस है मेरा रिटेल का तो मैं उसके लिए भी जो कप्रे हैं वह इस बॉक्स में ही रख रखे है ताकि कोई भी आया है तो उसको जल्दी से मैं दिखाती हूँ और ज में कोई भी नहीं होता है help के लिए तो एक ही बार में दो तीन काम को मैं निप्टाने की कोसिस करती हो तो फटा-फट से पहले जो हेंगर के कपड़े हैं वो हेंगर में डाल देती हूं जो रिगुलर वाले होते हैं और बाकी के कुछ कपड़े ऐसे हैं जो मुझे अलमारी में सेटल्ट करने हैं तो वो मैं कर रही हूं तो बस यह अलमारी में मैंने सारे ही कपड़ों को अच्छे से अरेंज कर दिया है और इसके बाद मुझे आज रिसीव हुआ है मेरा गद्दा मेरे बेड का एक्चुली जो गद्दा है न वो नहीं था पुराने वाले बेड का ही था और हमने जब से इस घर में सिफ्टिंग कर बस इस समय हमने सोचा कि चलो थोड़ा गड़ा बनवा लेते हैं तो ऑनलाइन ऑडर करके गद्दे की मेजर्मेंट दे के हमने बनवाई है तो वह कैपसुल जो कहते हैं गद्दों की कैपसुल आती है उस तरह से हमें कुछ रिसीव हुई है तो फटा-फट से मैं इन सब ची इसका बेट था तो मैंने इस गद्दे को हाफ में बिछा रखा है नीचे के कुछ पोर्शन में मैंने जो है ब्लैंकेट्स को इस तरह से एरेंज कर रखा था कि वो बिल्कुल ही सेप में लगे और गद्दे के जैसा दिखने में लग जाए तो अभी मैं फटा-फट से पहले इन सब चीजों को हटाती हूँ और उसके बाद मैं दिखाती हूँ कि मुझे कैसा गद्दा रिसीब हुआ है और वो बिछने के बाद कैसा लगेगा तो ब्लैंकेट्स को भी मैं पहले एक साइड कर लेती हूँ बेट को पूरा ही खाली कर लूँगी और ये सारी चीजे जो ह बेट से निकाल लूँगी इधर देखिए ये कैपसुल का जो गद्दा होता है ना मतलब कैपसुल इसको बोलते हैं और ये इस तरह से कुछ रिसीब हुआ है मुझे ऐसे पैक है ये बहुत ही अच्छे से पैक है लेकिन बापर भगवान मैंने इसको निकालने के लिए कितन कर निकालना पड़ा और ये वैक्यूम के जैसे ना बहुत जादा मतलब की निकलने के बाद फैल जाता है ये सब कुछ मुझे नहीं पता था और इस समय मेरे हस्बेंट भी नहीं आये थे तो मैंने अकेली ही सोचा चलो मैं ही करती हो और करके जब मैंने करना स्टार्ट किया तो जान निकल गई मेरी बट देखिए गदा बहुत ही अच्छे सेट हो गया है बेट पे हाफ इंस का मार्जिन आपको दीख रहा है क्योंकि वो बाद में सेटल्ड हो जाएगा जब गदा बैठेगा अच्छे से तो देखिए कुछ ऐसा मेरे रूम का लूक आया है मैंने अ वज़े से मैं बाद में पर्चेस कर लूँगी तो रूम तो बहुत ही खुप शुरत लग रहा था मैंने रूम में एक छोटी सी लाइट लगा रखी है जो कि चेंज होती है और मेरी बेटी को बहुत अच्छी लगती है रात में जिस तरह से उसको पसंद है वैसे मैं इस ल तो गोवी आलो टमाटर के सब्जी बनाने वाली हैं तो गोवी आलो टमाटर के सब्जी में सबसे पहले मैं बटाती हूं आपके यूपी схнос को बना यह सब्जी को बनाई अच्छे से पीसना है मुझे तो लहसान अद्रग सबको बारिक करके चौप करके मिक्सी ग्राइंडर में डाल करके इसका स्मूथ पेस्ट बना लेना है और इसमूथ पेस्ट बनाने के बाद जो है बाकी की प्रोसेस में करके आपको दिखाऊंगी तो टमाटर प्याज अद्र दालिया है गैस पे डाला है कठाई कठाई मेरी लोहे की है इसले हैं करके बेस्ट बहुत जर्दी पकाता है क्उदे को गलता है आपकी से बहुत ही अच्छा होस् increment बनता है और जब जो है अपनी life style थोड़ी से उससे में बदली थी और वही मेरी आदत हो गई है तो अभी भी मैं उसी को follow करती हूँ थोड़ा सा तेल कड़ाई में डाल दिया है और डाले है मैंने गोवी और इसे अच्छे से मैं भून लूँगी हलके हलके से ब्राउन इस पर लाने है उसके बाद इसको अच्छे से तेल सेपरेट करके निकाल लेना है अब दोस्तो उसी तेल में जो बचे हुए है उसे में जीरा डालना है जीरा डालने के बाद मैं मसाले डालूँगी और इस समय गैस का फ्लेम बहुत कम रखना है ताकि मसाले जले नहीं फटा फट से जो भी चीज़े हैं मसालों में regular हल्दी धनिया मिर्ची का पाउडर ये स इसी वज़े से अगर आपका तेल बहुत गर्म है तो उसको बंद करके मसाले डाले या फिर बहुत इस लो फ्लेम पे ये सारी चीज़े की करनी है तो अच्छा फ्लेवर आएगा मसाले जलेंगे नहीं आप जो पेस्ट मैंने बनाया था वो सब कुछ इसमें डाल दिया है औ अब आलु डालने के बाद अच्छे से मिक्स किया है मसालो के अंदर इससे और इसमें पार डिया है अब ते स फ्लेम पे मैं इसको फोरा से उबालूंगी जैसे ही उबल जायेंगे मसाले जो है पक जाएंगे और साथी है अलु बहुत अरा यसमे बार इसमें गोबी ओड़ गया है कुख हो गया है उसके बाद मैंने गोवी इसमें डाल दी है उसके बाद थोड़े से फ्रोजन मटर भी डाल दी है इसमें अभी तो सीजन की भी मटर बहुत मिठे-मिठे आरहे हैं अब वो भी डालियेगा बहुत बढ़िया लगे गा स्वात के अनुसार नमक ड जैसे भी खाएं पूरी के साथ बहुत बढ़िया लगता है तो इस तरह से जैसे ही आपका मसाला पक जाए तेल रिलीज हो जाए बहुत ही अच्छा सा लाल-लाल सा कलर आजाए आपके सब्जी बनके डन हो गई है अब इसको जो हरे धनिय के पत्ते हैं उससे गार्निश करिए और फिर सर्व करिए तो ये वीडियो आपको कैसी लगी है मुझे जरूर बताईएगा आप आपके कंसिस्टेंसी के अकॉर्डिंग इसमें पानी भी डाल सकते हैं और आपको मेरी ब्लॉग अच्छी लगती है दोस्तो तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करिएगा लाइक क करीगा मैं मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी एक नई वीडियो के साथ तब तक अपना ख्याल लखें बाई-बाई